मोदी सरकार ने उनसठ चाइनीज ऐप्स का बहिष्कार करके उस पर पूर्ण पाबंदी लगा के एक बहुत बड़े राजनीतिक साहस का कार्य किया है। इसके लिए उनका अभिनंदन करते हैं और मैं सभी भारतवासियों से आह्वान करता हूं कि आइए अब सब अपने मोबाइल से इन चाइनीज ऐप्स को हटाइए। एक TikTok के ऊपर लगभग 20 करोड़ यूजर थे। कितनी एक बड़ी सांस्कृतिक और आर्थिक गुलामी के दौर से हम गुजर रहे थे और TikTok का लगभग 10% आमदनी का हिस्सा भारत से जा रहा था। खाली बात चाइना की नहीं है, चाइना सहित जितनी भी विदेशी कंपनियां उन सब का बहिष्कार कीजिए। ईस्ट इंडिया कंपनी से लेकर के आज जितनी भी एमएनसीज भारत में हैं उन सब ने लगभग एक हजार लाख करोड़ रुपए की लूट की है। जब इन चाइनीज सहित सभी एमएनसीज का बहिष्कार करेंगे तो यह देश आर्थिक और सांस्कृतिक लूट और गुलामी से बच पाएगा, यह परम वैभवशाली बन पाएगा। हम सबको मिलकर के एक आध्यात्मिक और आर्थिक शक्ति संपन्न एक महाशक्ति भारत बनाना है, सुपर पावर इंडिया बनाना है, तो उसके लिए हम सबको स्वदेशी का व्रत लेना ही पड़ेगा। आइए हम सब मिलकर के अपने मोबाइल फोन से चाइनीज ऐप्स को हटाएं और सभी एमएनसीज का बहिष्कार करके स्वदेशी को अपनाएं। एक पूर्ण स्वावलंबी आत्मनिर्भर भारत बनाने के लिए अपनी जिम्मेदारी और अपनी भागीदारी हम तय करें।